हमारी अर्थ की गिर्द मुख्री कुछम के जो इजसाम है वो गड़िश में होती हैं इन में से कुछ इजसाम जोने वो को दर्थी तोर पर मजूद होते हैं कुछ को हम रोकेट की मदद से अर्थ की सरसे से बाहर लाकर रोटेशन चो कर आते हैं इन सेटलायट को हम लग जोके लिए कुछ रिक्वार्मंट होती हैं अगर तो इनको दी जाने वाली velocity इतनी है कि जमीन के गिर्द जो है वो moment शो करें तो इसे हम लोग orbital velocity कहते हैं और अगर ये दी जाने वाली velocity बहुत भी ज्यादा है जिसे हम लोग v-scape velocity कहते हैं यहने के ऐसी velocity जिससे कोई भी बॉड़ी जनीन की सर्फस से बाहर इतनी जादा velocity से प्रजक्ट टाइल की जाए इतनी जादा velocity उसको दी से बाहर रूटेशिन प्रोग कर दे तो उस विलॉसिटी को हम लग और्बिटल विलॉसिटी कहते हैं हर सैटलाइट को जमीन से बाहर मुंट्रोग कराने के लिए इसकी कुछ लग उसके इंडिशन होती है एक विलॉसिटी होती है जिसे हम लग क्रिटिकल विलॉसिटी कहते है यह जो के जी अंडरूट जी अर्क एक वर अगर कोई बी बोडी जनीन की सर्फेस पर रखकर फर्जकटाई की जए तो उसकी इसकी प्रोजकटाई विलॉसिटी कहते हैं जिससेगी बोडी जनीन की सर्फेस तो बहर फोजेक्ट की जाती है हर सब्सक्राइब हर जो बोडी है उसके लिए प्रोजेक्टाइल मोशन डिफरेंट होती है उसके लिए प्रोजेक्टाइल विलॉसिती भी डिफरेंट होती है मुख्लिक किसम के लिए जिने अर्थ की सर्फस से बाहर प्रोजेक्ट किया जाता है पर्स कर लिए जिके कि यहां कोई एक अबजेक्ट है और इसे मैं अर्थ की सर्फस से बाहर प्रोजेक्ट करती हूँ तो यह इतना सा डिस्टन्स जो है प्रोजेक्टाइल मोशन ट्रावल करके वापिस अर्थ की सर्फिस के अंदर आ जाता है नहीं से मजीद अगर इंक्रीज कर दूस प्रोजेक्टाइल विलोसिटी को तो हो सकता है वो यहां कर जमीन की सर्फिस के अंदर आ जे और projectile velocity या critical velocity जिस तरह से आप भढ़ते चले जाते हैं ये भी projectile motion जो है projectile distance जो है वो भढ़ता चला जाता है और एक point ऐसा आता है कि आपकी दी जाने वाली critical velocity इतनी जादा हो जाती है कि बजाएंगे जमीन की surface के अंदर ही आने कि आपका जो object या body है जमीन की surface के around rotation चो कर देता है जिसे हम मुझकी orbital velocity के बराबर कहते हैं कि अब जो दी गई है अब जो critical velocity इस body को दी गई है वो तक्रीब इतनी हो गई है कि वो इसकी orbital velocity के लिए काफी इसकी orbital velocity के इत्वल हो गई है अब ये हैं कि ऑर्बिदल विलोसिटी होती है कितनी होनी चलिए हम्मेरे मालू है की इस इसपी जरी है जिसे किसी भी बॉलिक कि अगर जनीरा जनीरी के तासव एसरे से जनीरा फिल्ड से खाल टाक बाहर ठैंक में इसके बीस्टि से कम होनी जाहिए यह नहीं होना शेहिए क्या हम इसनी विलोसुटि दे दें कि हमारी वह जो अब्जेक्ट है जो शे टालाइट वह बजाए जनीन के गिर्ट व्लॉर्वान करने के, मोमेंट करने के जनीन की ग्राफ केशिंग से बाहर ही करें जाहिए, हमारी जो critical velocity है वो 8 km per second है और जो हमारी orbital velocity है उसके लिए अब भी खोड़ा सा blank रहनेंगे हमें मालू है कि जो escape velocity है वो 11 km per second है अर्थ के लिए तो हमारी जो orbital velocity है वो maximum 9 to 10 के दर्मयान होने चाहिए इन 9 km से 10 km per second के दर्मयान होने चाहिए इतनी velocity से जब किसी भी satellite को किसी भी object को जमीन की surface से बाहर इतनी velocity से project किया जाएगा तो बजाए जमीन की surface gravitational field से बाहर जाने के या जमीन की surface के अंदर आने के जमीन के गिल्द एक मिदार बना लेगा और उसके अंदर जो है rotation चाह कर देगा इसे velocity के जरिए जिसे हम लोग V orbital velocity कहते हैं जो के 9 to 10 km per second के range के दर्मयान होने चाहिए इसे के जरिए मुक्लिफ satellite जो है हमारी Earth के around rotation हो कर रहे हैं मुक्लिफ उसन के geosatellites हैं और मुक्लिफ orbital satellites हैं जो हमारी Earth के around rotate कर रहे हैं यानि कि यह हमारी Earth के around rotation हो कर रहा है इसका distance जमीन के center से बहुत ही कम है हमें मालूम है कि हमारी Earth है उसका radius अगर यहां से यहां तक measure किया जाए तो 6400 km है और अगर मैं यह कहूंगी जो satellite है जिसे हम Earth की ग्रविटेशन, Earth की सब्सक्राइब से बाहर लेकर आएं और तक्रीबन यह distance तक्रीबन 4 km है तो Earth के मुकाबले में बहुत ही कम है तो ऐसे satellite जो Earth से बहुत ही नजीक orbital बनाकर उसके अंदर rotate करते हैं यह हम लोग close orbiting satellite केते हैं इसी तरह मुक्लिक किसम की satellite को तो करीबन 24 close orbiting satellite को जो च्रोबिस satellite को इसी तरह जमीन के गेड़ बहुत ही कम मिदार के अंदर rotate कराया जाता है तो वह एक close orbiting system बना लेते हैं जिसे हम लोग close orbiting satellite केते हैं और जब 24 satellites 24 close orbiting satellite से मिलकर जब एक system बनाया जाता है तो उसे हम लोग global positioning system कहते हैं यह हमारा global positioning system है जो कि 24 close orbiting satellite से मिलकर बनाया जाता है यह भी मुक्लिक परपस के लिए बनाया जाता है मुक्लिक किसम की कम्यूनिकेशन के लिए टीव और रेजियो ट्रांस्मिशन वगरा के लिए मुक्लिक किसम के लिए मुक्लिक परपस के लिए जिसे हम लोग इस्तमाल करते हैं कि पल्दन के लिए लाय बनाया जाएज़ टोता है इस तरह एक इस्तम होता है जो कि फीने ट्रांस्मिशन वगरारा पी इस्तम आए जाता है क्वों क्रीज जे ले जाने वाले मैक्ष जो है बराय respons आलियों एस देखे जाते हैं वक्लिव किसम के इसे होती है किसी भी कंट्रीज में हम लोग बराये रास्तोंने सैटलाइट की मदब से ही देख पाते हैं जियो स्टेशनरी सेटलाइट जो है वह ऐसे सैटलाइट होते हैं जिनकी मोशन को अर्थ की मोशन के साथ सिंक्रोनाइज किया जाते हैं यह वह इस रफ्तार से मुवंट्स कर रहे होते हैं जो सरफ थार से हमारी अर्थ जो है वो स्कति है यह कि हिसा के मुमेंत विलगोर्ण की मुमें यहासी दोरों एक ि स penguin मों मन्योरित राश्प्र महीं काका गितता है वही त्स काई जूओ प्र्म दूंप मिं से शिए कन रृट्स है शिए कि अंध उन् conocدا साय फोंड एंगल चैनल के लिए मुंही किसम के कम्यों लिए लिए मुखल किसम की अक् childish के लिए जाती है कि था में खेले जनेवाले मैच शिजो मुखली कि Vocês की इए सब्सक्टान हो रही है इन ही सफेलिई मेच्छे बराइराist के सकते हैं कोई भी बराइरास हम लोग देख सकते हैं इन सैटलाइट्स की बदोलत और इजो सैटलाइट्स होते हैं हमारी पूरी की पूरी अर्थ को कवर किये होते हैं अर्थ की और इनकी मिल्मेंट बिलकुल एक जैसी इसलिए रखी जाती है कि हर कंट्री में होने विली कुछ जो भी हमें वाहन हो रही है वंहें इन सैटलाइट के जरीए देखा जा सके और हमें ये भी मालू है कि मुख्म किसम जैसी सैटलाइट तो हमारी अर्थ के अर्ध के अर्वाराउंद रोतेशन करने के काबियर एं लुदे करें हैं क्योंक्कि आर्थ की ग्रैविटेशनल फील उन्ह वो फुद्रती सैटलाइट है जो के कुद्रत की तरफ से ही है और यह जो सबकी सब सैटलाइट है जिन्हें हम खुद रॉकेट की मदश्य ज़मीन की सरफेसे बाहर लेकर आए हैं समग्राइट के लिए इन्हें हम लोग आर्टिफिशल सैटलाइट कहते हैं और इन satellite और मुकलिफ किसम के space riddles वगारा की weightlessness की condition को खतम करने के लिए या उनको कम करने के लिए जो acceleration जो provide किया जाता है उन्हें हम लोग artificial acceleration करते हैं तो ये मुक्लिव किसम की सैटलाइट की और मुक्लिव किसम की सैटलाइट को अर्थ से बाहर ले जाकर रूटेट करा सकते हैं और हर सैटलाइट का अपना इस परपसिस होता है ग्लोबल पोजिशनिंग सिस्टम का अपना एक परपस है इसे जर्म जियो स्टेशनरी सैटलैट्स का अपना एक परपेस है, मुकलिफ परपेस के लिए मुकलिफ इसन की सैटलैट्स को अर्थ के बाहर रूटेट कराया जाता है